चेन्नाई में बियेस्पी प्रदेश अधिक्स आम्स्टोंग की हत्यागा विरोध अब तेज हो गया है। बियेस्पी प्रदेश अधिक्स धर्मपाल दीग्रा ने देश में बिगर्ती कानून विवस्ता पर सवाल हुआ। और कहा कि जिस तरह दिन दिहाडे नेताओं की हत्या हो रही है। उनमें आम व्यक्ति खुद को कैसे महफूल रख सकता है। हमारी पार्टी के जो पूरे भारत में आज राष्टरपती के नाम गयापन देने का काम कर रही है। हमारी पार्टी के तमिल नाडू के आरा आरम स्ट्रॉंग जी जो प्रदेश अध्यक जी थे उनके निर्मों महत्त्य कर दी गई। और आज हमारी पार्टी के मांग है कि उनकी सीवी आई जांच हो और दोसियों को जल्दी से जल्दी पकड़ा जाए। और जो दोसी है उन-उन को कड़ी से कड़ी सजा दी जाए। यह पांच तारीक का है। कैसे हट्था कहां कर दी गई है कितने लोग यह थे उनके घर चेन नहीं में चांकों से गोल्द कर उनके अट्था कर दी गई। हम तो इंसाब चाते हैं भी दोसियों को जल्दी से जल्दी पकड़ा जाए। और वहां की सरकार से हमारी मांग है जो दोसी है उनकी सीवियाई जहां चोने चाहिए कि इसके पिछे कोन लोग है और क्यों उनकी अत्तव ही है। और एक निर्दोस व्रिटी को अगर ऐसे ही अगर ऐसे ही अत्य यह अत्तृती रत्ती है जो आपरदेश प्रदेश दक्स है तो साथ ही वहां मैं आपके चैनल की मद दम से पताना चाहते हूं कि वहां कानून क्या काम कर रहा है। वहां कानून नाम की कोई चीज नहीं है तो कानून में वस्ता पर स्वाल उठाई जा रहे हैं बिलकुल लिए तो अभी जो आप किसको मेमरेंडम देने आए हैं हम डीसी साब को ग्यापन देने आए राष्टर पती के नाम ग्यापन है और हमारी मांग है पूरे भारत में आज जो ग्यापन देने काम जिला हैड़क्वाटर पर हो रहा है तो मैं आपके चैनल के मत नमसे कोंगा भी जल्दी है जल्दी दोस्यों को पकड़ा जाए तो अगर गिरफतारी नहीं होती कोई कारवाई नहीं होती तो आगला प्लान क्या रहे है तो हमारा आगला प्लान जैसे आदर्णी है हमारे सुप्रीम उमायवती जी के बहन जी के आदेश अनुसार जो भी आगले दीशा निर्देश आएंगे उस पर हम जल्दी संग्यान लेने काम करें वहीं ऐसे में अब देखने ही होगा कि सरकार प्रशाशन इनकी मांगों को कब तक पूरा करता है पंजाब के स्री टेवी के लिए यमुना नगर से तिलक भारद वाज की रिपूर